नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? हाँ जी बिल्कुल, उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। और आज हम पढ़ेंगे हिंदी, और हिंदी का जो है दोस्तों टॉपिक है अपना आज हिंदी का मुहावरे। मुहावरे दोस्तों कितने पढ़ पाते देखते हैं। यहाँ पर मैंने तीस क्वेश्चन ऐड किए हैं और जो आपको समय भी दिया दिया जाएगा। आज मुहावरे पढ़ेंगे तो मुहावरे में थोड़ा समय लगेगा आपको है जो प्रश्नों का आंसर देने के लिए, है ना। तो देखते हैं आज अपन कितने पढ़ पाते हैं, तीस क्वेश्चन पढ़ेंगे या बीस। तो दोस्तों साथ में जो विकल्प है ना उसका भी अपन हल करेंगे, ठीक है। तो आप सभी डेली नौ बजे, सुबह नौ और शाम नौ बजे जरूर अपने चैनल पर विजिट करें, मतलब कि लाइव पधारें और चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें ना, ताकि आपको नोटिफिकेशन है जो समय समय पर मिलता रहेगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों, सबसे पहले अपन बात करेंगे कोई प्रश्न पढ़ने से पहले कि परिभाषा पढ़े। दोस्तों देखिए परिभाषा पढ़े अपन। देखिए वैसे मुहावरे आप सभी ने पढ़े होंगे, मुहावरे और लोकोक्तियां जैसे अर्थ हैं, ठीक है, लेकिन परिभाषा किसी को पता नहीं है। तो देखिए सामान्य अर्थ का बोध न कराकर, देखिए कि क्या है कि सामान्य मुहावरे क्या है कि सामान्य अर्थ का बोध नहीं कराकर विशेष अथवा विलक्षण अर्थ का बोध कराने वाले पद को मुहावरा कहा जाता है। क्या? विलक्षण और विशेष अर्थ का बोध कराने वाले पद को मुहावरा कहा जाता है। और दोस्तों मुहावरे को एक दूसरी भाषा में आप वागधारा भी कह सकते हैं, वागधारा। तो देखिए ये एक ट्रिक अवश्य ध्यान रखें दोस्तों, मुहावरा अपूर्ण वाक्य होता है, कभी पूर्ण वाक्य नहीं होता। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रश्न से। और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि अंधेरे घर का उजाला होना मुहावरे का अर्थ क्या है? अंधेरे घर का उजाला होना मुहावरे का अर्थ, देखिए दोस्तों एकमात्र सहारा या अनायास या अयोग्य व्यक्ति को कोई मूल्यवान वस्तु मिल जाना या खतरा मोल लेना या मूर्खतापूर्ण कार्य करना। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर सभी से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, जो भी लाइव जुड़ चुके हैं मेरे सभी भाई बंधु और बहनें जो भी लाइव जुड़ चुके हैं सभी आंसर देंगे यहाँ पर। बिल्कुल बिल्कुल ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा आपका, एकमात्र सहारा हो जाएगा ना। अंधेरे घर का उजाला, अंधेरे घर का उजाला मतलब कि एकमात्र सहारा। दोस्तों देखिए इसमें जो है ना क्रियापद में, देखिए क्रियापद में काल, पुरुष, वचन आदि के अनुसार परिवर्तन अवश्य होता है मुहावरों में, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न दोस्तों, अंग ढंग, अंग अंग ढीला होना मुहावरे का अर्थ क्या है? अच्छा ओहो, तो यहाँ पर अपने ये क्लियर ही नहीं किया। तो बी ऑप्शन क्या है कि अनायास ही अयोग्य व्यक्ति को कोई मूल्यवान वस्तु मिल जाना, इस अर्थ का मुहावरा क्या है? दोस्तों इस अर्थ का जो मुहावरा बनता है ये ये किस मुहावरे का अर्थ है? अंधे के हाथ बटेर लगना। क्या? अंधे के हाथ बटेर लगना, ठीक है, बटेर लगना। तो दोस्तों अगला देखें तो ये आता है खतरा मोल लेना। तो दोस्तों देखिए खतरा मोल लेना इस अर्थ का मुहावरा ये होता है अंगारों से खेलना, ठीक है ना, अंगारों से खेलना।
दोस्तों प्रश्न है ना किसी भी प्रकार से आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उल्टे या सीधे, है ना। तो मूर्खतापूर्ण कार्य करना, इसका मुआ, इसका मुहावरा है जो कौन सा है, अकल के पीछे क्या मूर्खतापूर्ण कार्य करना क्या होगा, अकल के पीछे लाठी लेकर फिरना, अकल के पीछे लाठी लेकर फिर फिरना। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूं, आपको है जो बस याद रखना है, सुनना है। अंग अंग ढीला होना मुहावरे का अर्थ क्या है, जली कटी सुनाना, टाल मटोल करना या अपने मतलब की बात कहना या बहुत थकना। दोस्तों बहुत आसान प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है। तो वेरी गुड डी ऑप्शन जिन्होंने भी चुना है बिल्कुल राइट है। जली कटी सुनाना, जली कटी सुनाना या क्रोध में कठोर वचन कहना, तो दोस्तों इसका अर्थ हो जाता है अंगार उगलना। क्या? अंगार उगलना, ठीक है। तो टाल मटोल करना, टाल मटोल करना का अर्थ हो जाएगा दोस्तों, देखिए अर्थ तो जो है ही टाल मटोल करना, लेकिन इसका जो मुहावरा होगा वो होगा अगर मगर करना। क्या? अगर मगर करने का जो अर्थ होगा ये होगा टाल मटोल करना, ठीक है। तो दोस्तों देखिए यहां पर आगे क्या आता है, अपने मतलब की बात कहना। अपने मतलब की बात कहना ये जो होता है अपना राग अप, अप, अलापना, अपना राग अलापना, अपना राग अलापना का क्या होगा, अपना राग अलापना का हो जाएगा आपका अपने मतलब की बात कहना, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है तीसरा, अकल का पूरा मुहावरे का अर्थ क्या है। अकल का पूरा मतलब अकल का पूरा, इस मुहावरे का अर्थ क्या है। देखिए बुद्धि से काम न लेना या मूर्ख या बहुत प्रसन्न होना या बुद्धि का न होना। तो दोस्तों यहां पर जो है ना राइट आंसर आपका क्या होगा, बिल्कुल मूर्ख हो जाएगा। मूर्ख मतलब इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए अपन आगे इसको देखें तो बुद्धि से काम न लेना, इसका क्या होगा, बुद्धि से काम न लेना का हो जाएगा अकल पर पत्थर पड़ना, ठीक है। और बहुत प्रश्न का क्या होगा, अंग अंग मुस्कुराना, है ना। और बुद्धि का न होना का क्या हो जाएगा, अकल चरने वाला, अकल चरने जाना, अकल चरने जाना, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अपना, अपना सा मुंह लेकर रह जाना, अपना सा मुंह लेकर रह जाना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाता है। तो दोस्तों राइट आंसर कौन सा होगा, लज्जित होना, अपना मतलब निकालना, अपनी प्रशंसा स्वयं करना या अपनी हानि स्वयं करना। तो दोस्तों ये जो मुहावरे है लोकोक्ति अपन अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको है जो यहाँ पर जवाब देना है, आप में से किसी ने मुहावरे याद कर रखे हैं, समझ रखे हैं तो, तो अपना सा मुंह ले लेकर रह जाना का अर्थ होगा आपका लज्जित होना। ए ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा, लज्जित होना, ठीक है। तो दोस्तों अपना मतलब निकालना, अपना मतलब निकालना का मुहावरा होगा अपना उल्लू सीधा करना, ठीक है। आगे आता है अपनी प्रशंसा स्वयं करना। तो दोस्तों इसका क्या होगा, अपना मुंह मियां मिठू का मीठा करना, मतलब देखिए क्या है, अपन मुंह मियां मिठू बनना, मतलब अपन खुद मुंह मियां मिठू बनना, इसका अर्थ होता है अपनी प्रशंसा स्वयं करना, ठीक है। तो दोस्तों अपनी हानि स्वयं करना, इसका क्या होगा मुहावरा? अपने पांव पर आप स्वयं कुल्हाड़ी मारना, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अकल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ क्या है? अकल का दुश्मन, अकल का दुश्मन, अकल का पूरा का क्या होता है दोस्तों? मूर्ख होता है। तो अकल का दुश्मन भी मूर्ख ही होगा दोस्तों, ये भी आपको ध्यान में रखना है, मूर्ख या ना समझ, ठीक है, मूर्ख और ना समझ। तो दोस्तों अपनी बात पर अड़े रहना, अपनी बात पर अड़े रहना का क्या होगा? अपना राग अलापना, ठीक है। और अकल का पुतला है जो बुद्धिमान, बुद्धिमान को क्या कहा जाता है? अकल का पुतला का अर्थ क्या हो जाएगा? बुद्धिमान हो जाएगा। और भीख मांगना मतलब आंचल पसारना का अर्थ होता है भीख मांगना, ठीक है। आंचल पसारना जो मुहावरा होता है और उसका अर्थ होता है भीख मांगना, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, आंखें चुराना मुहावरे का अर्थ क्या है? आंखें चुराना मुहावरे का अर्थ, देखिए दोस्तों यहां पर राइट आंसर आपका हो जाएगा अनदेखा करना। आंखें चुराना मतलब डी ऑप्शन है जो अनदेखा हो जाएगा आपका, बिल्कुल राइट होगा। आमने सामने करना क्या होगा? आंखें चार होना। और क्रोध से देखने का क्या हो जाएगा दोस्तों? क्रोध से देखने का होगा आंखें दिखाना, ठीक है। तो आंखें फेर आ, मतलब बदल जाना का क्या होगा? बदल जाना या प्रतिकूल होना, तो इसका होगा आपका आंखें फेरना, आंखें फेरना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आंखें पथरा जाना, आंखें पथरा जाना मुहावरे का अर्थ है। दोस्तों सभी बताएंगे आंखें पथरे पथरा जाना, तो दोस्तों देखते देखते थक जाना या बुरा लगना या अति प्रिय या आदर करना। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, जिन्होंने भी ए ऑप्शन चुना है बिल्कुल राइट है। तो दोस्तों बुरा लगना का क्या होता है? आंखों का कांटा होना। बुरा लगना किसका अर्थ है? आंखों का कांटा लगना, आंखों का कांटा लगना। तो दोस्तों अति प्रिय, अति प्रिय का आप सभी को बताया कि आंखों तक का तारा को अति प्रिय कहा जाता है। तो दोस्तों आदर करना, आंखों पर बिठाना। और इसका अति प्रिय का मतलब आंखों, अति प्रिय का मतलब देखिए आंखों का तारा मतलब होता है अति प्रिय, और बहुत प्यारा भी होता है, ठीक है, बहुत प्यारा होना भी होता है। तो दोस्तों आंखों पर बैठाना ये हो गया आपका। आदर करना है जो देखिए आदर करना को क्या कहा जाता है, मतलब मुहावरा क्या है इसका? आंखों पर बैठाना, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, आंखों में धूल झोंकना मुहावरे का अर्थ क्या? आंखों में धूल झोंकना। दोस्तों यहां पर राइट आंसर देखिए, निर्लज बन जाना, धोखा देना, मन ही मन दुखी होना या बहुत सस्ती वस्तु। बिल्कुल सभी का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, धोखा देना हो जाएगा। तो दोस्तों आंखों का पानी ढलना, उसका क्या हो जाएगा? आंखों का पानी ढलना का हो जाएगा आपका निर्लज बन जाना, ठीक है। तो मन ही मन दुखी होना, तो दोस्तों मन ही मन दुखी होना ये किस मुहावरे का है? आंसू पीकर रह जाना, आंसू पीकर रह जाने का है जो अर्थ होता है मन ही मन दुखी होना। और आंधी के आम, किसके? आंधी के आम। आंधी के आम बहुत सस्ती वस्तु। दोस्तों आंधी आज तो बहुत है आंधी यहाँ पर जैसलमेर में बहुत खूब आंधी है और इस आंधी में मैं आपकी है जो ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, आ, हो सकेगा कि आप तक है जो आंधी की आवाज नहीं आएगी, आपको क्लियर सी आवाज आ रही होगी, ठीक है मेरी। अच्छा दोस्तों नवे प्रश्न को देखते हैं। आंखें बिछाना मुहावरे का अर्थ क्या है? प्रेम से स्वागत करना, क्रोध से देखना, होश आना या आदर समाप्त होना। दोस्तों राइट आंसर कौन सा होगा यहाँ पर? बिल्कुल आंखें बिछाने का राइट आंसर प्रेम से स्वागत करना, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो दोस्तों क्रोध से देखना मतलब आंख उठाना, आंख उठाना मतलब क्रोध से देखना। तो दोस्तों जैसे आंखें खुलना, आंखें खोलने का मतलब होता है होश आना, ठीक है, आंखें खुलना का मतलब होता है होश आना। तो दोस्तों आदर समाप्त का हो जाएगा क्या? देखिए आदर समाप्त होना मतलब आंखों से गिरना, आंखों से गिरना का अर्थ होता है आदर समाप्त होना, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न ये आता है दसवां, और आंखों पर पर्दा पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? दोस्तों आंखों पर पर्दा पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? देखिए ध्यान न देना, बुद्धि भ्रष्ट होना या रात भर जागते रहना या हानि न होने देना। तो दोस्तों आंखों पर पर्दा हो जाएगा आपका बुद्धि भ्रष्ट होना, क्या हो जाएगा? बुद्धि, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। लेकिन अगलों को देखें तो विकल्पों को देखें तो दोस्तों ध्यान न देना, देखिए आंख बंद कर काम करना इस मुहावरे का अर्थ होता है ध्यान न देना, ठीक है। तो रात भर जागते रहना, इस ये अर्थ जो है किस मुहावरे का है? आंखों में रात काटना। तो दोस्तों आंच न आने देना, आंच न आने देना इसका हो जाएगा ये मुहावरा, ठीक है। हानि न होने देना मतलब आंच न आने देना, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न आता है आंसू पोंछना मुहावरे का अर्थ क्या है? आंसू पोंछना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? धीरज देना या स्वाभाविक चतुरता या वास्तविकता ज्ञान होना या अत्यधिक परिश्रम करना। तो दोस्तों A B C D right answer आपका हो जाएगा डी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा, मतलब धीरज देना हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए अत्यधिक परिश्रम करना मतलब कि आकाश पाताल एक करना, इस मुहावरे का अर्थ होता है अत्यधिक परिश्रम करना। और नेक्स्ट बी का हो जाता है दोस्तों आटे दाल का भाव मालूम होना, तो हो जाएगा वास्तविक ज्ञान होना। आटे दाल का भाव मालूम होना इसका अर्थ होगा वास्तविक ज्ञात होना। और दोस्तों आग पानी का बैर मतलब स्वाभाविक शत्रुता, आग पानी का बैर इस मुहावरे का अर्थ होगा स्वाभाविक चतुरता, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, आसमान पर चढ़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? आसमान पर चढ़ना इस मुहावरे का अर्थ जो क्या है? दोस्तों उम्मीद करता हूं कि अपन 30 क्वेश्चन कंप्लीट पढ़े तो अच्छा है ना। तो 30 के साथ अपन इंटू चार करेंगे, कितने हो जाएंगे 120 मुहावरे और अर्थ अपन आज पढ़ लेंगे। आसमान पर चढ़ना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? देखिए बहुत अभिमान करना, खतरनाक काम करना, बहुत क्रोध करना या खरी खरी छुनाना। देखिए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपको बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, जिन्होंने भी ए ऑप्शन चुना है।
अब देखिए खतरनाक काम करना, ये अर्थ है आग से खेलना, आग से खेलना अर्थात खतरनाक काम करना। आग बबूला होना अर्थात बहुत क्रोध करना। और आड़े हाथ लेना, आड़े हाथ लेने का अर्थ होता है खरी खरी सुनाना। ठीक है दोस्तों, चलिए ये जो है ना ये सभी अर्थ हैं, ठीक है ना, ये सभी अर्थ है। मैं आपको या जो तीनों के जो मुहावरे बता रहा हूं दोस्तों, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। और, और अगला प्रश्न ये है कि आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ कौन सा है? आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर कौन सा होगा? आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ अत्यधिक क्रोध से काबू में न रहना, या अप्राप्य वस्तु, या अभिमानी होना, या विश्वासघाती होना। तो दोस्तों आपका राइट आंसर बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल सही है जिन्होंने भी ए ऑप्शन। अगला प्रश्न है दोस्तों, आंसू पी जाना। आंसू पी जाना मतलब कि इसका क्या होगा? देखिए चुगली करना, भीतर भीतर रोना, या व्यर्थ की गप्पे मारना, या नष्ट करना। तो दोस्तों राइट आंसर बताएंगे सभी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर है जो कौन सा होगा? ए बी सी डी। देखिए यहाँ पर आपका बिल्कुल है जो राइट आंसर भीतर भीतर रोना का अर्थ, जैसे कि इसका दूसरा रूप आप मान ले मान सकते हैं दुख प्रकट न होने देना। तो दोस्तों आंसू पी जाना बिल्कुल बी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, तो दोस्तों चुगली करना ये किसका अर्थ है? ये इधर उधर की लगाना का अर्थ होता है चुगली करना, और इधर उधर की हाँकना का अर्थ होगा आपका व्यर्थ की गप्पे मारना, और ईंट से ईंट बजाना का अर्थ होगा आपका नष्ट करना। ठीक है, और इसका है जो टक्कर लेना भी कहा जा सकता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। ईद का चांद मुहावरे का अर्थ क्या है? ईद का चांद मुहावरे का अर्थ देखिए, पढ़िए, सोच विचार कर और विरोधी बात करना, किसी बात को दूर से ही समझना है, बहुत दिनों बाद मिलने वाला व्यक्ति। बहुत ही आसान प्रश्न है और बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, सभी का डी ऑप्शन राइट है बिल्कुल। तो दोस्तों सोच विचार मतलब उधेड़ बुन, उधेड़ बुन का अर्थ होता है सोच विचार। ठीक है, तो दोस्तों उल्टी गंगा बहाना का मतलब होता है विरोधी बात करना, और उड़ती चिड़िया पहचानना मतलब किसी बात को दूर से ही समझना या अत्यधिक अनुभवी होना। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि मूर्ख बनाना का मुहावरा है। मूर्ख बनाना का मुहावरा क्या है? ये लो जी अपन उल्टे पढ़ रहे हैं अब। मूर्ख बनाना ये अर्थ है और इसका मुहावरा क्या है? उल्लू बनाना, उंगली पर नाचना या उंगली उठाना या उठाकर उठा न रखना। तो दोस्तों राइट आंसर देखिए उल्लू बनाना, मूर्ख बनाना मतलब है ना, बिल्कुल ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों उंगली पर नचाना, उंगली पर नचाना का अर्थ ये होता है, ये मुहावरे अब तीनों ये मुहावरे है ना। तो दोस्तों उल्लू बनाना का अर्थ तो हो गया मतलब मूर्ख बनाना। ठीक है, तो उंगली पर नचाना अपनी इच्छा के अनुसार चलाना। ठीक है, उंगली पर नचाना का अर्थ होता है अपनी इच्छा के अनुसार चलाना, और उंगली उठाना का अर्थ होता है दोस्तों दोष निकालना। ठीक है, तो उठा न रखना, उठा न रखना तो दोस्तों कमी न छोड़ना। ठीक है, कमी न छोड़ना।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। तनिक सा सहारा, तनिक सा सहारा पाकर सारे पर अधिकार करना, इस अर्थ का मतलब इसका जो मुहावरा कौन सा होगा इनमें से? एक लाठी से आंकना, एक आंख से देखना, एक चोटी का जोर लगाना है, उंगली पकड़कर पूंछ पकड़ना। तो दोस्तों यहां पर राइट आंसर आपका कौन सा होगा? सही आंसर बताएंगे आप। हाँ जी सभी बताएंगे बिल्कुल। तो दोस्तों राइट आंसर तनिक सा सारा बिल्कुल है जो आपका उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ना बिल्कुल है दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों एक लाठी से हाँकना, सभी के साथ एक जैसा व्यवहार करना, और एक आंख से देखना मतलब समान दृष्टि से देखना, एड़ी चोटी का जोर लगाना मतलब कि बहुत परिश्रम करना, बहुत मेहनत करना, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सब एक से, सब एक से सभी समान रूप से बुरे व्यक्ति का मुहावरा है। दोस्तों सब एक से सभी समान रूप से बुरे व्यक्ति, तो दोस्तों इसका मुहावरा क्या होगा? ये इतना है जो शब्द है, इतना अर्थ है, इसका मुहावरा दोस्तों क्या हो जाएगा? समझिए, देखिए एक हाथ से ताली न बजना, एक और ग्यारह होना, एक ही नौका में सवार होना, एक ही थैली के चट्टे बट्टे। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बिल्कुल एक ही थैली के डी ऑप्शन होगा, जिन्होंने भी डी ऑप्शन चुना है, है ना, तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर राइट होगा। अब देखते हैं इसको, एक हाथ से ताली न बजना मतलब कि किसी एक पक्ष का दोष न होना, ठीक है। तो एक और एक ग्यारह होना, इसका मतलब होता है संगठन में ही शक्ति है। तो दोस्तों एक ही नौका में सवार होना, एक ही नौका में सवार होना, इसका अर्थ यह है कि एक समान परिस्थिति में होना, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, तनिक भी अच्छा न लगना का मुहावरा क्या है? तनिक भी अच्छा न लगना, तो दोस्तों एक आंख न भाना मतलब कि एक आंख न भाना मतलब तनिक भी अच्छा न लगना। तो दोस्तों आपका बी ऑप्शन राइट होगा। तो ओंठ चबाना का क्या हो जाएगा? ओंठ चबाना का हो जाएगा दोस्तों क्रोध प्रकट करना, ठीक है। तो कटी पल मतलब पतंग होना, कटी पतंग का होना मतलब निराश्रित, कोई आश्रित नहीं, निराश्रित होना। तो दोस्तों कच्चा चिट्ठा खोलना मतलब कि रहस्य बताना, छुपे हुए दोष, छिपे हुए दोष है जो बता देना, रहस्य बताना, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। और अगला प्रश्न है कि अनुभवी न होना का मुहावरा है। अनुभवी न होने का मुहावरा कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका मुहावरा क्या है? कच्ची गोली खेलना मतलब कलेजा ठंडा होना, या कलई खुलना, या फिर कमर कचना, अनुभवी न होना। तो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा कच्ची गोली खेलना, इसका अर्थ होता है कच्ची गोली खेलना, ठीक है। तो दोस्तों कलेजा ठंडा होना मतलब संतोष होना, संतोष बन जाना, ठीक है। तो दोस्तों कलई खुलना का अर्थ होगा पोल खोलना, ठीक है।
और दोस्तों कमर कसना, किसी कार्य को दृढ़ निश्चय के साथ करना, ठीक है, बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न आता है दूसरे के इशारों पर, दूसरे के इशारे पर चलने का मुहावरा होगा, जैसे कलेजा थामना, कठपुतली होना, कमर टूटना, क, मतलब कब्र में पैर लटकना। तो दोस्तों आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल कठपुतली होना, बी ऑप्शन होगा, जिन्होंने भी बी ऑप्शन चुना है, ठीक है, राइट होगा बी ऑप्शन बिल्कुल। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर कलेजा थामना क्या का क्या हो जाएगा, कलेजा थामना मतलब दुख सहन के लिए, दुख सहने के लिए कड़ा करना, ठीक है, दुख सहन करने के लिए मतलब कड़ा सहना, ठीक है, कड़ा दुख सहना। और दोस्तों देखिए कमर टूटना, तो कमर टूटना का क्या होगा दोस्तों, हतोत्साहित होना, मतलब हिम्मत है जो हार जाना। और दोस्तों कब्र में पैर लटकना, कब्र में पैर लटकना का अर्थ होता है मृत्यु के समीप हो जाना, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों देखते, देखिए दोस्तों मुहावरे हैं, इसमें आपको लगेंगे कि ये सही नहीं हो रहे या गलत हो रहे हैं, लेकिन दोस्तों मुहावरे अपन को ऐसे ही पढ़ने पड़ेंगे, है ना। चलिए आपको सभी को जवाब देने और वीडियो को कंप्लीट अवश्य देंगे, आप आ, देखेंगे। पूरा सहयोग करना मुहावरा है, कौन सा होगा पूरा सहयोग करना मुहावरा है? देखिए कंठ का हार होना या कंगाली में आटा गीला या कच्ची गोलियां खेलना, कंधे से कंधा मिलाना। यहाँ पर क्या दे रखा है कि मुहावरा, पूरा सहयोग करना का मुहावरा, इस अर्थ का मुहावरा क्या है, इनमें से कौन सा मुहावरा है इसका, आ, मतलब कि क्या रिलेटेड है इससे, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका कौन सा होगा, पूरा सहयोग करना, बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाना, बहुत ही सिंपल सा था, डी ऑप्शन है, जिन्होंने भी डी ऑप्शन चुना बिल्कुल राइट है। तो दोस्तों कंठ का हार होना, कंठ का हार होना का मतलब होता है अत्यंत प्रिय होना। तो दोस्तों कंगाली में आटा गीला मतलब कि गरीबी में अधिक हानि होना, ठीक है। तो कच्ची गोलियां खेलना, तो दोस्तों कच्ची गोलियां खेलना का मतलब कि अनुभव की कमी होना, ठीक है। चलिए दोस्तों एक एक बार मैं बता रहा हूं, बाकी है जो आप अवश्य है जो देख लेना, मतलब कि दूसरी बार भी वीडियो को देख सकते हैं आप है जो याद करने के लिए। तो दोस्तों कलेजा चलनी होना मतलब कष्टदायक बात सहन कर जाना का मुहावरा क्या है? तो दोस्तों देखिए कलेजा चलनी होना, कलेजा निकाल कर रख देना या कलेजा फटना या कड़वे घूंट पीना। तो दोस्तों राइट आंसर यहां पर आपका क्या हो जाएगा, कष्टदायक बात सहन कर जाना, बिल्कुल कड़वे घूंट पी जाना होगा। जिन्होंने भी डी ऑप्शन चुना है ना बिल्कुल राइट है। और इसका देखते हैं कलेजा चलनी होना, तो दोस्तों कलेजा चलनी होना इस मुहावरे का अर्थ होता है बहुत दुखी होना, ठीक है। और कलेजा निकाल कर रख देना, कलेजा निकाल कर रख देना मतलब कि सब कुछ समर्पित कर देना, सब कुछ समर्पित कर देना उसी को। और दोस्तों कलेजा फटने का अर्थ होता है कि असहनीय दुख होना, मतलब असहनीय दुख होना, सहन करने वाला दुख न होना, ठीक है। तो दोस्तों अगला प्रश्न ये है कि बहुत दुखी होने का मुहावरा, देखिए बहुत दुखी होना मतलब ये अर्थ है और इसका मुहावरा कौन सा है निम्न में से।
देखिए यहाँ पर ऑप्शन है कलेजा मुंह को आना, कलेजा चलनी ओढ़ना या कलेजे पर पत्थर रखना या फिर कलेजे पर सांप लौटना। दोस्तों ये सेम लग रहे हैं आप सभी को, है ना, चारों ऑप्शन सेम लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा, कलेजा मुंह को आना बिल्कुल राइट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अगले जो अगला प्रश्न देखते हैं अपन, अगला प्रश्न आता है परीक्षा लेना। परीक्षा लेना का मुहावरा है, सभी बताएंगे परीक्षा लेना का मुहावरा। देखिए ए ऑप्शन है कांटे बिछाना या कसौटी पर कचना या कागज काले करना या काठ का उल्लू। दोस्तों देखिए यहाँ पर राइट आंसर है जो कौन सा हो जाएगा, कले परीक्षा लेना मुहावरा, ये, ये अर्थ है परीक्षा लेना तो अर्थ है और इसका मुहावरा बताना है, सभी बताएंगे बिल्कुल कसौटी पर कसना हो जाएगा, है ना, तो आपका है जो बी ऑप्शन राइट होगा। तो दोस्तों कांटे बिछाना, कांटे बिछाना मार्ग में बाधा उत्पन्न करना, इसका मतलब ये होता है। कागज काले करना, तो दोस्तों कागज काले करना अर्थात व्यर्थ लिखना, और काठ का उल्लू अर्थात अत्यंत मूर्ख, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं, सावधान मुहावरा। सावधान होना इसका मुहावरा क्या है? कान पर जू न रेंगना, कान खड़े होना, कान में फूंक मारना या कान भरना। तो दोस्तों एक ही लग रहा है आपको, है ना, लेकिन इसका सही जवाब है जो कान खड़े होना हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, कान खड़े होना। सावधान होना मतलब कि मतलब कान खड़े होना, इसका मतलब होता है सावधान होना। और दोस्तों कान पर जू न रेंगना, इसका अर्थ हो जाता है असर न होना, असर न होना, ठीक है। तो दोस्तों कान में फूंक मारना, इसका अर्थ होता है प्रभावित करना। और दोस्तों कान भरना, इसका अर्थ ये होता है कि चुगली करना, ठीक है, ये आप सभी को बताए। अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, सत्ताईसवां, ध्यान से सुनना का मुहावरा क्या है? देखिए ध्यान से सुनना इसका मुहावरा क्या है? कानों में तेल, काम आना या काम तमाम करना या कान लगाकर सुनना। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर आपका कौन सा होगा? ठीक है, तो सभी बताएंगे ध्यान से सुनना, बिल्कुल है जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कान लगाकर सुनना, बिल्कुल डी ऑप्शन है सभी का सही आंसर। तो दोस्तों कानों में तेल का अर्थ क्या हो जाएगा? कानों में तेल या रुई डालना, मतलब कानों में तेल या रुई डालना, इसका अर्थ ये होता है दोस्तों ध्यान न देना। और काम आना मतलब कि युद्ध में मरना, इसका देखिए काम आना इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि युद्ध में मरना, इसका अर्थ ये होता है तो मुहावरे का। और काम तमाम करना मुहावरे का अर्थ ये होता है मार देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अट्ठाईसवां प्रश्न है दोस्तों, वीडियो काफी लंबी बन गई है, बिल्कुल बिल, आ, बिल्कुल ओहो बिल्कुल बदल जाना, बिल्कुल बदल जाना, ये इस जो अर्थ का मुहावरा क्या हो जाएगा? बिल्कुल बदल जाना, बिल्कुल है जो काया पलट होना दोस्तों, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों कालिक पोतना, कालिक पोतना मतलब बदनाम करना, बहुत आसान है ये तो। कागज की नाव मतलब कि क्षण भंगुर मतलब कि अस्थायी होना, है ना। और कान कतरना मतलब कि बहुत चतुर होना।
अगले प्रश्न को देखें तो दोस्तों यह हर किसी बात पर विश्वास करने वाला का मुहावरा है। दोस्तों हर किसी बात पर विश्वास करने वाला मतलब इसका मुहावरा कौन सा है ये बताएंगे, सभी बताएंगे। देखिए हाँ जी बिल्कुल, देखिए हर किसी बात पर विश्वास करने वाला, तो दोस्तों कान का कच्चा हो जाएगा, बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा राइट आपका आंसर आपका, है ना। तो दोस्तों कागजी घोड़े दौड़ाना का अर्थ होता है बहुत पत्र व्यवहार करना, और किताब का कीड़ा इसका मतलब होता है हर समय पढ़ते रहना, बिल्कुल। और हमें है जो किताब का कीड़ा बनना है दोस्तों, ठीक है, इस ये किताब का कीड़ा बनेंगे तो ही अपन है जो अपना एग्जाम में अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। चलिए दोस्तों ये अपन अलग से लाइव में बात करेंगे ना। कीचड़ उछालना, कीचड़ उछालना का मतलब होगा आपका बदनामी करना, बदनामी करना, ठीक है। चलिए दोस्तों लास्ट प्रश्न है इस क्विज का, काम में रुकावट आना, इसका इस अर्थ का मुहावरा कौन सा होगा? काम में रुकावट आना, बिल्कुल है दोस्तों खटाई में क्या हो जाएगा, खटाई में मिलना है ना, खटाई में पड़ना, काम में रुकावट आना मतलब कि खटाई में पड़ना, डी ऑप्शन आपका राइट होगा। तो दोस्तों खाक में मिलना, खाक में मिलना का अर्थ होगा है आपका, इस मुहावरे का अर्थ होता है नष्ट हो जाना, खाक में मिलाना नष्ट कर देना, ख्याली पुलाव पकाना मतलब कि कपोल कल्पनाएं करना, ठीक है। और दोस्तों एक और बता दूं आपको, खाला जी का घर मतलब आसान काम हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज जो अपने 30 क्वेश्चन है जो आ, मतलब कि मुहावरे अपने 30 मुहावरे पढ़े हैं और इसके साथ साथ दोस्तों सभी विकल्प है जो सॉल्व कर रहे हैं। तो दोस्तों आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो तो मतलब अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना, अवश्य करें दोस्तों, ठीक है। मेरा तो कहना है, बाकी आप आप पर भी मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप सभी वैसे शेयर भी करेंगे जो जो मतलब बीएसटीसी की तैयारी या पीटीटी की तैयारी करते हैं। तो तो दोस्तों देख चलिए अपन कल के प्रश्न को देख लेते हैं। कल क्या प्रश्न था? हाँ तो कल ये प्रश्न था दोस्तों कि जाजपुर सभ्यता कहाँ पर स्थित है, मतलब जाजपुर सभ्यता कहाँ पर किस जिले में विकसित हुई। तो दोस्तों सभी का सही जवाब आया था कल। वैसे जिन्होंने भी जवाब दिए थे ना, मतलब 25 से 30 जिन्होंने जवाब दिए थे, तो दोस्तों सभी का सही आंसर था। लेकिन फटाफट से जो भी टॉप फाइव में जिन्होंने भी अपना नाम लिया है वो है दोस्तों देखिए साक्षी खंडेलवाल सिस्टर, ठीक है, उसके बाद नंबर आता है रामजस भैया जी और उसके बाद आता है आलिसा शर्मा सिस्टर। आप तीनों का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। उसके बाद आया नंबर सूरज चिनिया जी और गणपत लाल जी। तो आप सभी मतलब टॉप फाइव में आए बिल्कुल। तो दोस्तों आज फिर आपके लिए एक और प्रश्न देखते हैं, आज है जो कौन फटाफट से है जो आंसर देते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन लिखता हूं और सभी आंसर देने के लिए तैयार रहें, फटाफट से ए मतलब कि फटाफट उत्तर लिखना स्टार्ट करना है ना, अपने मतलब कीबोर्ड को सबसे पहले तैयार रखें। दोस्तों प्रश्न आपके लिए ये है कि राजस्थान का सोया जिला, राजस्थान का सोया जिला कौन सा है दोस्तों?
सभी बताएंगे, फटाफट से बताएंगे ना। राजस्थान का सोया जिला, ये प्रश्न है आपके लिए, फटाफट से आंसर देंगे, ठीक है। देखते हैं कौन कौन फटाफट से देते हैं। बिल्कुल, चलिए तो दोस्तों आज है जो आपके लिए ये प्रश्न है, ठीक है। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों, प्लीज है जो लाइक जरूर कर देना। और आप चैनल पर यदि कोई नए सब्सक्राइबर है आज इस वीडियो पर तो अवश्य सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और दोस्तों <clears throat> अपना है जो कल अपन क्या पढ़ेंगे, कल अपन पढ़ेंगे राजस्थान जीके का टॉपिक कल शाम को, जो कि अपने पढ़ा था उपनाम से। तो दोस्तों अपन उपनाम पढ़ेंगे। आज अपने उपनाम की वीडियो पढ़ी थी, मतलब क्लास पढ़ी थी राजस्थान के प्राचीन जो नगरों के उपनाम, और वो भी अपने कैसे मानचित्रावली के रूप से पढ़ा था, ठीक है। तो दोस्तों अपन है जो जैसे जो भी मानचित्रावली के रूप से आप पढ़ने योग्य हो वो अपन उस आधार से पढ़ेंगे। कोई ट्रिक के माध्यम से हो तो अपन ट्रिक के माध्यम से पढ़ रहे हैं, जैसे भी मतलब उचित हो उसी प्रकार से अपन है जो पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप है जो अपना पूरा समय अवश्य देवे, अपना विश्वास और स्नेह अवश्य बनाए रखें। आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।